नमस्कार मसुग करण साहे काचारिय एफम स्रीरादेशाम आर मुरारका गौर्मेंट पेजी कॉलेज जुन्जमिद। आज हम विकॉम पार्ट प्रत्थम वर्ज। के विद्यार्थियों के लिए उपयोगी विषे वेवसाइक अर्थसास्तर बिजनेस इकनोमिक्स बिजनेस इकनोमिक्स विशे पेपर एफम पेपर पर्थम में वेवसाई कर्शास्तर के बारे में आज अध्यन करेंगे ए व्याख्यानिया ए लेक्चर की सुरुवात करने से पहले सभी विद्यार्थी सत्तर दो हजार बीस इकिस के विद्यार्थियों को बहुत बहुत सुबकाम नए इस नए सत्र में हम कोविड नाइन्टीन के कारण इव्याख्यान के माध्यम से आपको वीडियो डिलिवर्ड करेंगे जिसमें EFM पेपर विकॉम पार्ट फेस्ट के लिए वैवसाइक अर्शास्तर EFM पेपर पर्थम EFM सेकिंड में इंडियन बैंकिंग और फाइनेंशियल सिस्टम आपके दो बुक चलेंगी एक्जाम में एक तो वैवसाइक अर्शास्तर फेस्ट बुक दूल्सरी EFM सेकिंड में भारतिय बैंकिंग एवां वित्न वैस्था भारतिय बैंकिंग एवां वित्न वैस्त-?!" इंडियन बैंकिंग और फाइनेंशियल मनेज्मेंट यह आपके EFM 2 है इन से सम्मंदित नौट्स और वीडियो व्याख्यान आपको वाटसप गुरूप के माद्यम से डेलिवर्ड किया जाएगा जो कि आपकी एक्जाम की दस्टी से बहुत ही मैतोपूर्ण होंगे इंपोर्टेंट प्रश्ण है और इंपोर्टेंट कंटेंट आपको व्याख्यान के माद्यम से बताया जाएगा तो यूटूब चैनल के माद्यम से इस चैनल को आप लाइक सब्सक्राइब यो शेर भी करें जिससे आपको इएफम से सम्मन्दित सभी वीडियो आपके पास डिलिवर्ड हो सके आपको सूचना यूटूब के माद्यम से वीडियो मिल सके अब हम सुरुवात करें व्यवसाई कर सास्तर इफम पेपर प्रथम में यूनिट संख्या फेस्ट आपके एक्जाम के पैटन में जैसा कि आप 12th कलास पास करके आये हो तो उसका पैटन थोड़ा अलग है यहाँ विस्वी जैलियों की परिक्षाओं में एक्जाम का पैटन थोड़ा अलग है प्रतेक प्रसन पत्र सो नंबर का होता है जिसमें 5 प्रसन आपको एक्जाम में करने होते हैं प्रतेक यूनिट में दो प्रसन आते हैं उसमें एक यूनिट का चैन करते हुए एक प्रसन प्रतेक यूनिट में आपको करना है जो की एक प्रसन 20 मार्क्स का होगा और आपको टोटल 5 प्रसन करने हैं इस परकार ये 100 नंबर का आपके एक्जाम में पेपर होगा एक ऐसे ही प तो अ्वरवा पर्थम हम वेवसाईप और्थसास्तर के बारे में चर्चा करें जाने, जैसा कि आप पूर्व के क्लास में आपने पढ़ा है, Business Economics हो सकता है कई बट्रों के कंपूूटर भी हो, पर तु बिजनेस इकोनोमिक्स का धेन करने से पहले हम और्थसास्तर के बारे में बढ़े हैं जैसा की अर्थ सास्तर इकोनोमिक्स अर्थ पलस सास्तर दो सब्दों के योग से बढ़ा है इकोनोमिक्स इकोनॉमिक्स अर्थ का मतलब यहांपर धन होता है प्ल fingertips सास्तर का मतलब यहां पर अध्यन होता है इस परकाल अर्थ सास्तर क्या हुआ धन का धेन से धन के अधेन से समंदित विविन परिभासाइं आपने पढ़ी जैसा कि एडम इसमीत ने भी अपनी धन से समंदी परिभासाइं दी रोबेंसन ने कल्यान समंदी और भी विविन अर्शास्त्रियों ने तो सिंपल सब्द में हम बात करें कि अर्शास्तर क्या है और वैवसाइक अर्शास्तर क्या है जैसा कि अर्शास्तर के जनक भी आपने पढ़ा होगा अर्शास्तर का जनक क्या हो कौन है एडम इसमीत फादर ओफ एकोनोमी एडम स्मित इन होने दाइन इंक्वारी ऑफ प्वेल्थ ऑफ नेशन इस बुक्स में वेल्थ ऑफ नेशन बुक्स में अर्शास्तर या धन्से सम्मंदीत परिवासाओं का धिन किया गया जो कि एडम स्मित की बुक्स का भी ये नाम है इसी परकार ये तो नॉर्मल है जो कि आपने बिल्कुल एक नीव क्लास के रूप में या फिर सुरुआत में आपने इनका धिन किया आगे भी आपने अर्शास्तर के छेत्र के बारे में धिन किया कि अर्षास्त्र को दो भागों में बाटा गया है कितने भागों में दो भागों में एक कौन सा वेस्टी अर्षास्त्र और दूसरा समेश्टी अर्षास्त्र माइक्रो एकोनोमिक्स दूसरा मैक्रो एकोनोमिक्स अर्षास्त्र के कितने प्रकार बताएं छेत्र स्कॉफ फॉफ एकॉनोमिक्स वेस्टियर शाष्टर, मैक्रो एकॉनोमी और समेस्टियर शाष्टर, मैक्रो एकॉनोमी वेस्टियर शाष्टर क्या है? जैसा की नामी सही प्रतीत है, मैक्रो, मैक्रो मतलब यहां सुक्सम होता है, छोटा, वेस्टियर शाष्टर ग्यान की वह साखा है, जिसमें व्यक्तिवित इकायां या छोटी-छोटी इकायों का अधेन किया जाता है, वेस्टियर शाष्टर कहलाता है, जैसे विशिष्ट व्यक्ति, फरम और उद्योग, यह किसमें आते हैं? इसका आकार समचिप्थ होता है, तो इसलिए वेस्टियर शाष्टर है, इसी प्रकार समेश्टियर शाष्टर में पढ़ेंगे, वेस्टियर शाष्टर में हम पढ़ेंगे वेक्ति, फरम और उद्योग, जिसमें आगे के धाय में यूटिलिटी, डिमांड, अनेलेसिस, सप्लाई, कंजूमर बिहेवियर में, मांग का नियम क्या है, मांग की लोच क्या है, इलास्टिय ओफ डिमांड क्या है, ये सब किसके पार्ट हैं, वेस्टि में, समेश्टि और भी है, मार्केट है, प्रोडेक्शन है, ये वेस्टि का प्रकार, समेश्टि अर्षास्तर जैसा की नाम है, मैक्रो, मैक्रो का मतलब वह व्यापक का यहां ताथ पर यह विश्टरत से हैं समयस्ति अर्षास्त्र ज्यान की वह साखा है जिसमें संपूर अर्थवेस्ता का धेन किया जाता है किसका है संपूर अर्थवेस्ता जिसमें कुल बचत, कुल रोजगार, कुल विन्योग, कुल राश्ट्रिय आए और भी विन्योग, कुल ब्याज, तो क्या है सम्पूर अर्थवेस्ता का अध्यन क्या जाता है, वो कौन सा है, समस्टी अर्षास्त्र इस परकार समश्टी और वेस्टी अर्षास्तर का हम इस बुक्स में विजनेश इकोनोमिक्स में चेप्टर वाइज आपके इस कॉर्स में अपन अध्यन करेंगे जिसमें वेस्टी अर्षास्तर और समश्टी अर्षास्तर दोनों का अध्यन करेंगे यह तो बात रही यहां पर इंट्रोडक्शन की जो कि आप पूरू के कलास में पढ़ चुके हैं जैसा कि आपने पढ़ा कि वेश्टी समेश्टी अर्षास्तर के जनक कौन है तो एजवर्थ वेश्टी समेश्टी अर्षास्तर के जनक माने जाते हैं आगे हम बात करते हैं टॉपिक की यूनिट संख्या प्रथम में व्यवशाईक अर्षास्त्र का अर्थ एवंचेत्र आज हम पढ़ेंगे जैसा की पहला प्रथम चेप्टर है आपके व्यवशाईक अर्थ सास्त्र का अर्थ एवंचेत्र आज हम पढ़ेंगे व्यवशाईक अर्षास्त्र क्या है जैसा की मैंने आपको बताया व्यवशाईक अर्षास्त्र के जनक जोयल डीन है व्यवशाईक अर्षास्त्र में व्यववारिक पहलू का देन क्या जाता है किसका देन क्या जाता है व्यवशाईक अर्षास्तर में व्यवारिक पहलू का देन क्या जाता है कोई भी प्रसनम जब अटेम्ट करते हैं तो सर्व पर्थम उसकी भूमिका के बारे में जानेंगे तो भूमिका में इसकी पढ़ेंगे जैसा की बहुत ही मैतोपुन क्यूसन आपके एक्जाम में आता है कि व्यवशाईक अर्षास्तर से आप क्या समझते हैं व्यवशाईक अर्षास्तर का अर्थ वैं एवं विशेशताएं या प्रकर्ति का वर्णन कीज़ें डिफाइन बिजनिस एकोनोमिक्स एंड क्रेक्टिक्स या नेचर ओफ बिजनिस एकोनोमिक्स आज हम ये पढ़ेंगे वेवसाइगर सास्तर क्या है सरवपर्थम कोई भी परसंद की हम जब सुरवात करते हैं एक्जाम में बाहुत ही मैत्तोपूर ये होता है क्यूंकि ककसा बारवी पास करके आते हैं विद्यार्थी जिसमें बच्चों को पेटर्न नहीं मालूम होता है कि कैसे अटेम्ट करना है तो जैसा कि ये प्रसन है वेवसाई कर सास्तर का अर्थ यहों विशेशत है सरो पर्थम तो उसकी आप भूमीका लिखो ने रोल भूमीका में उसकी एतियाशिक प्रस्ट भूमीका उले करेंगे कि वेवसाई कर सास्तर में वेवारिक पहलू आते हैं मनुस्य सामाजिक पराणी है जो समाज मेरे के विभिन परकार की आर्थिक किरियाई करता है धनो पारजन की किरियाएं करता है और धनो पारजन की किरियाएं करके वो अपने जीवन यापन या अपने जीवन इस्तर को सुधार करता है अपने जीवन इस्तर में बढ़ोतरी करता है तो इस प्रकार विभिन प्रकार की सामाज ये किरियाएं वह करता है तो ये चीज तो आ आ आमें लिखोगे दूसरा आप लिखोगे अर्थ पुर्डश्रु फिल्ट में और सामानेस एस कि विवसाइक अर्षास्त्र्य ज्यान की वह साखा है जिसमें व्यवहारक पहलू का अधन की ऑज जाता है किसा देन व्यवहारिक पहलू का ऑवarilyं दूसरे सब्दों में, व्यवसाई कर्शास्तर ज्यान की वह साखा है, जिसमें व्यवहारिक पहलू, भूमन बिहेवियर, व्य सेधान्तिक पहलू, पहलू का अध्यन हो, वो क्या कहलाएगा? व्यवसाई कर्शास्तर कहलाएगा. इसी प्रकार तीसरा पॉइंट लगाओगे परी भासाएं परी भासाओं में विभिन परी भासाओं में दोगे जैसा कि प्रोफेसर जोएल दीन के अनुसार जोएल दीन के अनुसार की विवसाइक अर्शास्तर ज्यान की वह साखा है जिसमें विभारी के शैधानतिक पहलू का अध्यन किया जाता है इन्वर्ट पॉमा में बंद करके वाद जैसा दूसरी परीवास एडम इस्मित विवसाइक अर्शास्तर वह है जिसमें धन्शे सम्म अध्यन किया जाता है और भी है जोएल डीन और विविन परकार के अर्षास्त्री जिसमें अपन चर्चा करेंगे जैमस एंड जे आर पाकिशन भी ये कहता है कि वेवसाई कर्षास्तर फरम के आचरण एवं स्यधान्तिक पहलू का अध्यन करता है इस परकार दो तिन परिवा परिवासा लिकने बाद में आप अंत में लिखोगे निसकर्स निसकर्स रूप से अपनिये कहेंगे कि वेवसाई कर्षास्तर ज्यान की वह साखा है जिसमें वेवहारिक एवं स्यधान्तिक पहलू का अध्यन किया जाता है या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि उप्यूप परकार के निरिने विविन्र परकार के नितिoooo निधार्ण में जो भी समश्य जो आते हैं उनका समाध्हान किया जाएगा परबंद इस तरकर वह वैवसाई कर्षास्तर होता है तो इस परकार यह वैयुव मुझा साहधान्त पांच नंबर आपके एकजामने आपको नंबर आगे हम अब ध्यन करेंगे वेवसाई कर सास्तर की विशेष्टाओं के बारे कि वेवसाई कर सास्तर की क्या-क्या विशेष्टाएं हैं और वेवसाई कर सास्तर की क्या-क्या प्रकृति हैं वेवसाहिक अर्शास्तर की विशेशताएं या प्रकर्टी वेवसाहिक अर्शास्तर की विशेशताएं या प्रकर्टी उच्छत्र आगे के वीडियो में हम आपको ईकंटेंट या ईक वीडियो के वादियम से आपको दिलिवर्ड करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद बहुत आभार और व्यवसाई कर सास्तर क्या है व्यवसाई कर सास्तर में कौन कौन शीनुस की परकरती विशेशताई है और व्यवसाई कर सास्तर का छेत्र क्या है उसके बारे में हम वीडियो के माद्यम से आपको अगले व्याख्यान में विश्तर रूप से अधिन करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद थेंक यू वेरी मुच